हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप देख रहे हो आपका अपना चैनल बुल फिटनेस ऑफिशियल। दोस्तों वीडियो का थंबनेल आप लोगों ने देख लिया होगा। तो दोस्तों आज एक बार फिर मिलेंगे हम अपने प्यारे भाई से, जो है सप्लीमेंट इंडस्ट्री का सबसे बड़ा चोर, ठग, डकैत। जितने भी नाम भाई को दे दो उतने नाम उसके लिए कम पड़ेंगे। वैसे नाम और फोटो देख कर आपको समझ में आ गया होगा किसकी बात कर रहा हूं। तो दोस्तों वैसे तो मेरा कोई मूड था नहीं कि भाई के ऊपर और वीडियो बनाऊं, पर भाई ने एक नई वीडियो बनाई है जिसमें भाई ने मेरा नाम लेके मुझे पोक किया है, अपने आप को बहुत जेन्युइन दिखाया है। और जितने भी लोगों ने इसके खिलाफ गलत कमेंट किए हैं, कुछ बोला है, इसकी कंप्लेंट की है, या जितने भी लोगों ने इससे सामान लिया है, उन सबको इसने बेवकूफ प्रूव किया है और इसने अपने आप को दिखाया है ये कितने दिल का साफ और कितना बढ़िया आदमी है। तो आपको यहाँ पे अभी इसकी वीडियो दिखाऊंगा कि ये क्या क्या बोल रहा है। साथ में दोस्तों लाइव इसको फैक्ट के साथ expose करूंगा, तो वीडियो में मेरे साथ बने रहना और फिर आपको इसकी पूरी सच्चाई पता चल जाएगी कि ये कितना जेन्युइन है और इसको कौन सा नाम, जो नाम मैंने स्टार्टिंग में बोले उनमें से कौन सा नाम सूट करता है, वो लोगों को आपको कमेंट करके बताना है। तो देखो वीडियो भी।
समझना पहले सबसे पहले तो एक महापुरुष की बात करते हैं जो है हुड्डा हुड्डा कोई है, उसने वीडियो डाली है मेरे साथ ये मेरे साथ वो। बेटा गाली देगा तो गाली सुनेगा। मैं खुला अपने एम्प्लॉयज को बोलता हूं, अगर किसी ने बदतमीजी से बात करी तो दे दो गाली, अगर सामने वाला देगा तो दो, सीधी बात है। मेरे बच्चे यहाँ पे काम करते हैं, मेरे जो लड़के काम करते हैं, अगर उन्हें गाली दोगे तो वो भी गाली देंगे, मेरी तरफ से उनको कोई रोक टोक नहीं।
तो भाई हुआ ये था कि मैंने भाई के पास ऑर्डर किया था, तो 1-1.5 महीने तक भाई ने मेरे को ना पैसे लेने के बाद जिस तरह आप सबको पता है जैसे ये करता है कि मैसेज रिप्लाई करना बंद, कॉल उठाना बंद, कुछ भी सब कुछ, मतलब इसने ब्लॉक, एक आध नंबर ब्लॉक कर दिया था सब कुछ। तो फिर इसके लड़के डील करते हैं, भैया अभी है नहीं दुकान पे, भैया से आईडी लेके दूंगा। तो भाई 1-1.5 महीना किसी के पैसे खा के बैठेगा तो वो कितने दिन तक तुझे पाजी पाजी करता रहेगा? 1-1.5 महीने तक तो पाजी पाजी करते हैं ना सब लोग, तो कितने दिन तक पाजी पाजी करेगा? फिर वो तुझे फ्रॉड, चोर और सी माँ बहन जो भी है उसको लगेगा, फ्रस्ट्रेट हो जाएगा। तो वो जितना होगा उतना तेरे को बोलेगा, कोशिश करेगा। उसके बराबर में ऐसा नहीं है कि तू कम धमकी देता, तू उल्टे पुल्टे जो भी ये कर ले, मेरा तुझसे जो होगा कर ले, नहीं दूंगा पैसे, उधर से भी गालियां, सारी चीजें सब कुछ मेरी वीडियो में मैंने दिखा भी रखा है कि क्या क्या तेरी हरकतें हैं। तो मेरे भाई किसी के पैसे खाएगा ना, सीधी 100 बात की एक बात यह है, किसी के पैसे खाएगा तो वो तुझे गाली तो देगा ही, सही इंसान को फंसेगा और दिल्ली आके तेरे सामने तुझे पेलेगा भी तसल्ली से। दूसरी बात का रिप्लाई सुन लो अब।
हो गया फलाना हो गया, यहीं बैठा हुआ है Rajveer, उसी दुकान में बैठा हुआ है, किसी को इतनी बुरी लग रही है, किसी की कोई चीज अटकी है, यहीं पे आ जाओ, यहीं बैठा हुआ हूं मैं, कहीं नहीं।
भाई ये बोल रहा है किसी की कोई चीज अटकी हुई है तो यहीं आ जाओ, यहीं ले लो। भाई जब किसी को स्टोर से ही चीज लेनी है लोगों को, तो वो तू ऑनलाइन डिलीवरी क्यों बोलता है लोगों को कि मैं ऑनलाइन सबके घर तक सामान पहुंचाऊंगा? लोगों के पैसे ले क्यों रहा है जब तेरे बस की डिलीवरी करना है ही नहीं? जब लोगों को स्टोर पे ही आके लेना है तो वो आके ही ले लेंगे। तू डिलीवरी क्यों बोल रहा है कि मैं डिलीवरी करवा रहा हूँ, डिलीवरी फ्री करवा रहा हूँ, इतने पैसे दे दो? क्यों मांग रहा है भाई? ऑनलाइन ऑर्डर मांग ही मत ना फिर। नेक्स्ट,
पैसे देने हैं, ये करना, देने हैं भाई, मार्केट में लेन देन होता है, देने हैं, लेट है, बात खत्म। ओपन बोलता हूँ, मुंह थोड़ी छुपाता हूँ किसी से।
देख रहे हो भाई कितना गजब का कॉन्फिडेंस है भाई का, मतलब लोगों के पैसे लूट कर छाती ठोक के खड़ा है और बोल रहा है कि फ्रॉड को ये लेन देन का नाम दे रहा है। लेन देन, इसको पहले तो तरीका समझाओ कि लेन देन क्या होता है और फ्रॉड क्या होता है, डिफरेंस समझ मेरे भाई, तेरे को बता रहा हूं, तू भी वीडियो देखेगा तेरे तक वीडियो पहुंचेगी। भाई लेन देन के कुछ रूल होते हैं, कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं, कोई आदमी दो आदमियों की जुबान होती है कि भाई इतने दिन के लिए तुझसे मैं ये पैसे ले रहा हूं और 2 महीने बाद ब्याज समेत सूद समेत तुझे ये पैसे वापस दे दूंगा। तू लेन देन नहीं, तू सामान बेच रहा है, तूने पैसे लिए लोगों से, तू उनको सामान नहीं दे रहा है और उनके पैसे भी नहीं दे रहा है, तो वो फ्रॉड है, वो लेन देन नहीं है। और फिर तू छाती ठोक के बोल रहा है कि हाँ मैं तो ये लेट हूँ, क्या हो गया, कहीं भाग थोड़ी रहा हूँ, मुंह थोड़ी छिपा रहा हूँ। तो भाई कोई बहादुरी का काम नहीं कर रहा हूँ तू। कमेंट में तुझे गालियां पड़ रही हैं, किसी की वीडियो खोल के देख ले, अपने कमेंट तो तू डिलीट कर देता है। और तू अभी आगे देख, अभी और रिप्लाई करता हूँ।
कमाल है यार, यहाँ तो तिल के तार बना रहे लोग, ना कोई लेन ना देना, मुंह पे बोल दिया लेट है, सर्विस तो लेट चल रही है, सब हो रहा है, कुछ हो रहा है। अगर कोई ये वहम में है, कितने ऐसे बंदे हैं यार, कितने तो ऐसे बंदे हैं जिनका मुझे डाटा तक नहीं पता था, मैंने बकायदा उनको पैसे दिए होंगे।
भाई बोल रहा है कि थोड़ी सी सर्विस लेट चल रही है। यार लोगों के 6-6 महीनों के, साल साल के पैसे अटके हुए हैं, तो कितनी सर्विस लेट है भाई तेरी? और कौन सा डाटा तुझे नहीं पता था? कौन सा डाटा तू यहाँ मतलब क्या तू ही दुनिया तू ही घुमा रहा है क्या? मतलब तू ही सॉफ्टवेयर इंजीनियर वो कंपनी चला रहा है क्या? डाटा क्या डाटा है भाई? लोग तेरे को एड्रेस भेजते हैं, लोग तुझे अपने पैसे भेज के स्क्रीनशॉट भेजते हैं, इतना ही डाटा होगा। लोगों के पास प्रूफ है कि उन्होंने तेरे को पैसे भेजे हुए हैं, तेरे पास कोई प्रूफ है तूने उनको सामान भेजा है, या तो वो दिखा दे, या फिर तेरे पास तूने उनको वैसे पैसे वापस रिफंड किए हो। तो इसमें कंफ्यूजन क्या है? डाटा नहीं था, डाटा नहीं था, पता नहीं एक तो ये कौन सा एक्सक्यूज लेके आ रहा है, डाटा नहीं था। अरे यार एक बंदे ने पैसे तुझे भेज दिए, एड्रेस तुझे भेज दिया, उसके बाद तूने सामान ही नहीं भेजा है, तो उस बंदे का क्लियर करना मेरे भाई, कहाँ कंफ्यूजन है उसको, कहाँ डाटा नहीं था तो पैसे नहीं भेज दिए। तूने 2-4 बंदों के पैसे वापस भेज दिए, वो भी कैसे भेजे तुझे भी पता है, जब तू इधर उधर से आया है तब तूने उन बंदों के पैसे वापस कर दिए, और बाकी ये जो हजारों बंदों के पैसे तू खा के बैठा हुआ है तो उनके भी कर दे, जब तू इतना ही अच्छा इंसान है तो।
और सुनो,
बुराई सारे पकड़ के बैठे हुए हैं कि ये हो गया वो हो गया। अबे एक टाइम के ऊपर जब थोड़ा सा अभी परेशान चल रहे हैं तुम लोगों को बातें बोलता हूँ, कहीं तो मैं कस्टमरों के ऊपर भी गुस्सा हूँ आज, तुम लोगों को बातें बोलता हूँ मेरे भाइयों, जब तक हमने तुम्हें बहुत अच्छे रेट दिए, सब कुछ दिया, वो तो और भी दे रहे हैं, इतने सम्मान से बात किया। ऐसे ऐसे भाई मेरे पास आते हैं जिनसे मैं 50 रुपए कमाता हूँ तो 500 रुपए का तोहफा दे के भेज देता हूँ।
अच्छा अब भाई बोल रहा है कि वो 50 रुपए कमा रहा है सामान से और 500 रुपए का तोहफा दे दे रहा है। पहली बात तो मेरे भाई, नुकसान में कोई भी बिजनेसमैन काम करता नहीं है, ये तो कभी नहीं करेगा, कोई भी नहीं करता। खैर अच्छी बात है, नुकसान में काम करो ही मत भाई, उसके अपन सपोर्ट में भी नहीं है। तेरे से भाई यही रिक्वेस्ट है, वीडियो तू देखेगा मुझे पता है भाई, तू ये 500 वाले जो फ्री तोहफे है ना ये मत दिया कर मेरे भाई। जो लोगों के पैसे लूट के खा के बैठा है ना, जितने पैसे तुझे लोग जिस सामान के दे रहे हैं वो सामान दे दिया कर मेरे भाई। फ्री के तोहफे 500 वाला तू नहीं देगा किसी को तो कोई दुख नहीं मनाएगा, क्योंकि जो बेचारे स्टूडेंट है ना, जो तेरे 200-400 सस्ते के चक्कर में जो तू डील देता है वो फर्जी सामान तेरे पास है नहीं, फिर तू लोगों से पैसे ले रहा है ना, उसके चक्कर में जो तू लोगों को लूट रहा है ना, वो काम करना बंद कर दे। फ्री वाले तोहफे 500 वाले किसी को नहीं चाहिए, जितने पैसे लोग दे रहे हैं उतना सामान दे दे, कोई दिक्कत नहीं है।
अरे भाई, भाई समझ के बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार।
4 दिन की दिक्कत के आगे तो कोई कुछ भी लिखे जा रहा है, कोई कुछ भी कहे जा रहा है। वीडियो ये वो फलाना ढिमकाना बनाओ वीडियो, कितने वीडियो बनाओगे? अगर एक एक के पास केस ना ठोका ना तो मैं भी बस बनाओ।
केस ठोकने की बात भी लोगों पे उल्टा यही कर रहा है, देख रहे हो मतलब कितना तगड़ा आदमी है। मतलब वो कहावत आपने सुनी है कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, मतलब लोगों के पैसे भी ये खाए, लोगों पे केस भी ये करे,
नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
क्या आदमी है भाई इसका। मतलब इलाज विलाज कराओ यार इसका, कोई सपोर्टर देख रहा हो तो भाई इसको थोड़ा कुछ दवाओ दिलवाई, दवाई गोली चूर्ण वूर्ण यार, इसका हिसाब कुछ मेंटली स्टेबिलिटी तो उसके। जब लोगों के पैसे खाए होते हैं ना, जब आप कर्जे में हो तो हवाबाजी में नहीं घूमना चाहिए भाई। कोई आ रहा है दरवाजे पे कर्जा मांगने तो उसको हाथ जोड़ के भाई साहब दे दूंगा ऐसे बोलते हैं। तो ऐसे माफी मांग ले लोगों से, उनको रिक्वेस्ट कर कि भाई दे दूंगा, थोड़ा मुझे बकस दो, मेरी मार्केट में बेइज्जती मत करो, तब चलता है मेरे भाई काम। तू तो
और अगर किसी की वीडियो के अंदर उसकी पे गलत हुई इंफॉर्मेशन, तो मैं कह रहा हूं विद इन 5 डेज उसके ऊपर केस ठोक, और ऑलरेडी 2-3 पे ठोक चुका हूं। बनाओ।
भाई ये कह रहा है कि किसी की वीडियो में इंफॉर्मेशन पेमेंट की गलत हुई तो ये केस ठोक देगा, और तूने जो जितने लोगों की पेमेंट सही है, जितनों के साथ फ्रॉड किया है, क्या तूने मतलब तू अपने ऊपर भी केस ठोक ले फिर अपना थोड़ा बहुत पानी लेके कहीं चलू भर पानी में कहीं मुंह डबो और सोच क्या कर रहा है तू।
तू वो तो कर ले। कैसे कैसे लोगों के यार मेरे पास अभी दिखाऊंगा, चैटिंग आई हुई है, कमेंट आए हुए बेचारों ने कि भैया मेरे 1300 रुपये खा गया, मेरे 1700 रुपये खा गया। अरे शर्म कर मेरे भाई थोड़ी सी, अगर इतनी ही दिक्कत है तो भाई क्यों कर रहा है काम इस टाइप के मार्केट में लोग? अरे यार गरीबों को क्यों खा रहा है, स्टूडेंट्स को क्यों खा रहा है, जो मुश्किल से झूठ बोल के घर से पैसे ले रहे हैं, जुगाड़ पानी करके इधर उधर से, उनको तो मत खा यार। तुझे लूट खसोट करनी है मार्केट में अलग तरीके से कर, बहुत तरीके हैं पैसे कमाने के, ये कौन सा तरीका अपना रहा है तू?
सोच रहे हो कि राजवीर की नींव कमजोर है, राजवीर की नींव कमजोर नहीं हुई, टाइम माड़ा चल रहा है और टाइम हमेशा माड़ा नहीं होता। लाइफ में कुछ डिसीजन ऐसे आ जाते हैं जिंदगी में इंसान के जिसके वजह से उसका टाइम थोड़ा खराब हो जाता है। ओपन कहता हूँ, कुछ डिसीजन ऐसे थे जिसकी वजह से नुकसान में चला गया। अरे बंदा कोई भी कुछ कह रहा तिवारी,
ने बोला है कि उसकी नीत माड़ी नहीं है, टाइम माड़ा चल रहा है, कुछ दिन ऐसे आ गए, कुछ डिसीजन ऐसे हो गए। मान ली भाई सबका टाइम गड़बड़ हो जाती है, डिसीजन भी हो जाते हैं, रिस्क ले लेता आदमी, खराब हो गया टाइम, सब कुछ हो गया, पर कितने दिन भाई आपने लोगों से पैसे लिए हैं, अगर लूट खसोट की है, जो भी किया है, पैसे तो वापस देने पड़ेंगे ना। कितने दिन टाइम माड़ा चलेगा? या तो तुम्हारा टाइम माड़ा चल रहा है तो भैया तुम लोगों को दिखोगे भी नहीं, क्योंकि जिसका टाइम खराब हो जाता है वो बेचारा इधर उधर छिप जाता है कुछ अच्छा मतलब कुछ रिकवरी करने के चक्कर में। तू तो भाई तब से यहीं दिख रहा है मुझे, यहीं स्टोर पे वीडियो बना रहा है, स्टोरी अपनी लगा ही रहा है, तेरी डेली वीडियो बन रही है। तूने पुराने एक साल से लोगों के जो फ्रॉड किया था एक साल से पहले, तो तेरा टाइम अभी तक ठीक ही नहीं हुआ है। तू बहाने मारता है कि मैं तो आज यहाँ हूँ, आज बाहर हूँ, आज हॉस्पिटल हूँ, आज ये हो गया, आज वो हो गया। अरे यार सारे तेरे काम चल रहे हैं, स्टोर तेरा खुल रहा है, तू वीडियो डेली सेल की वीडियो तू बनाता जा रहा है, डेली लोगों के ऑर्डर तू लेता जा रहा है, नए लोगों से पैसे लेता जा रहा है, नए लोगों को लूटता जा रहा है। जो पुराने एक साल के लोग बचे हुए हैं जिनके पैसे तूने नहीं दिए हैं, उनका टाइम कब ठीक करेगा मेरे भाई? तू अपना टाइम तो ठीक कर लेगा नए लोगों को लूट लूट के। अब तेरा वही काम हो गया है कि नए लोगों को लूटो और पुराने लोगों को दे दो, फिर नए लोगों को लूटो, पुराने लोगों को, ये घुमाता रहेगा, यहां से कर्जा वहां, यहां से कर्जा वहां। और तू वो भी नहीं कर रहा है मेरे ख्याल से, क्योंकि तू पुरानों को तो लूट के बैठा ही है, उनका तो रिस्पॉन्स आधे तो लोग शांत बैठ गए हैं कि भाई 6 महीने हो गए अब कहां पैसे देगा, बस वो कमेंट में तुझे गाली लिख के चले जाते हैं। अब नए लोगों को भी तू धीरे धीरे बीच बीच में करके लूट रहा है, किसी को दे दिया किसी को नहीं दिया। अब वैसे
किसी का टाइम माड़ा आ गया, इसका मतलब ये थोड़ी ना कोई भी कुछ भी बोल लेगा। कोई बोल रहा चोर, फेक, लूट माफिया, 420। अबे कौन सा 420, कौन सा फेक, कौन सा चोर?
तो भाई ये कह रहा है कि टाइम इसका माड़ा आ गया था। मैंने पहले ही बात कर ली कि टाइम माड़े ऊपर के कोई बात नहीं है, समय किसी का भी खराब हो सकता है, बट समय कभी तो सुधरेगा। जिसके पैसे उठाए हैं कभी तो लौटाओगे वापस, सही से बात तो करोगे उनसे, इज्जत तो दोगे उनको, क्योंकि तुम उनके पैसे का खा रहे हो भाई, उनके पैसे से अपना घर चला रहे हो, तो उनके तो नीचे सिर झुका के ही बात करनी पड़ेगी। दूसरा पॉइंट ये बोल रहा है कि लोग मुझे चोर बोल रहे हैं, मुझे फ्रॉड बोल रहे हैं। मेरे भाई चोर ना मैक्सिमम चोर 80% चोरों की कोई ना कोई मजबूरी होती है, तब बेचारे मुंह छिपा के सबसे छिपाते हुए अंधेरे में जाके चोरी करते हैं, चोरी करके भाग जाते हैं, मुंह छिपाए रहते हैं, अपने आप में गिल्टी फील रहते हैं कि उन्होंने चोरी की है। तू तो छाती ठोक के ऐसे घूम रहा, तू चोर तो भाई तेरे से बहुत बढ़िया है।
चोर तो तेरे से बहुत अच्छे हैं, तू तो लोगों के खुलेआम पैसे खा रहा है। तेरा टाइम कब सही आएगा मुझे तो समझ नहीं आ रहा। तू छोटी छोटी पैसों का फ्रॉड कर रहा है ना, मुझे शर्म आ रही है। मतलब क्या कर रहा है भाई तू, अपने आप को तू बता रहा है होलसेलर, और 2-2 500 500 1300-1300 रुपए, कोई लड़का बिहार का है उसका 1300 रुपए का तू फ्रॉड करके बैठा हुआ है।
का कुछ खराब कर रहे हो, किसी के घर में कितनी दिक्कत चल रही हो, किसी का क्या प्रॉब्लम चल रही हो, अपने में मस्त है।
भाई इसकी दिक्कत कभी खत्म नहीं होगी, क्योंकि जब आप पैसे देने से पहले इससे बात करोगे, ऑर्डर प्लेस करने से पहले, तो हर रिप्लाई आएगा मैसेज का, एक मैसेज के 2 रिप्लाई आएंगे और 3-4 लोग मिलके रिप्लाई करेंगे, ताकि तब जल्दी से जल्दी आपके पैसे वहां तक चले जाएं। कोई दिक्कत नहीं है भाई इसके, भाई इसकी आदत खराब होगी, इसकी नीयत खराब है। मैं बोल रहा हूँ खुल के, मैंने खुद झेला है, मैंने चीज़ें देखी है, मैंने इससे बात भी की है, सारा एक्सपीरियंस लिया हुआ है, सुनी सुनाई बातें मैं नहीं बोल रहा हूँ, तो मुझे पता है किस टाइप का इंसान है। तो ठीक है, ये बातें सारी दिल से कर रहा हूँ, इसलिए ये वीडियो बार बार बनानी पड़ रही है मुझको, नहीं तो मेरे को क्या इंटरेस्ट है यार। मेरा चैनल ना मोनेटाइज है, ना मुझे ये चैनल मोनेटाइज करना है, ना मुझे व्यूज का शौक है। तो ये भाई बोल रहा है ना नीयत और ये टाइम माड़ा, तो इसका टाइम और इसके बहाने कभी खत्म नहीं होंगे। जो बोल रहा है ना टाइम माड़ा, क्योंकि इसकी नीयत में खोट है, टाइम माड़ा नहीं है। अब बोल रहा हूँ ये 100 तरह के बहाने हैं इसके पास कि भाई कभी हॉस्पिटल, कभी डाटा मिसप्लेस हो गया, आज UPI ID नहीं चल रही, आज स्टोर बंद है, आज आउट ऑफ स्टॉक हो गया है, आप रिप्लेसमेंट ले लो, दूसरा सामान ले लो, पैसे आपके वापस भेज देंगे, अभी पैसे नहीं है, अभी कोई मिस हैपनिंग हो गई है, आज हम बाहर गए हुए हैं, आज घूमने फैमिली के साथ गया हूं। बहुत बहाने हैं इसके पास, पर बहाने वही 10-15 हैं। जितने भी आदमियों ने इससे सामान लिया, जितने भी आदमी फंसे होंगे, वो इस चीज को कोरिलेट कर सकते हैं कि इन 10-15 बहानों के अलावा इसके पास और कोई बहाना भी नहीं है। सबको वही चीजें रिपीट करता रहता है। बात अभी आगे चलते हैं।
आपको रिप्लाई नहीं करेगा। देखो कॉलिंग के ऊपर ट्रैफिक होता है बहुत ज्यादा, व्हाट्सएप पे रहा करो, व्हाट्सएप पे रिप्लाई मिलेगा। कॉल के ऊपर अगर आप बोलते हो कि रिप्लाई नहीं मिल रहा तो भैया कॉलिंग का ट्रैफिक होता है ज्यादा। और मेरे
भाई ने कहा कि व्हाट्सएप के ऊपर रिप्लाई किया करो, तो लोग इसको भाई साहब व्हाट्सएप पे ही मैसेज करते हैं, पाजी पाजी करके लोगों का गला सूख गया। भाई किसी से पूछ लेना, आप लोग फंसे हुए तो आपको भी पता चल जाएगा, मेरे साथ तो हुआ ही था। अभी भी कितने लोगों के रोज मेरे पास DM आ रहे हैं, उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग, इसकी चैटिंग के शॉर्ट। सीन ही नहीं करता यार, सीन करता है तो रिप्लाई नहीं करता है। 10-15 मैसेज के बाद एक रिप्लाई करता है, हाँ जी पाजी हो जाएगा, कल शाम तक आ जाएगा, पाजी ये ले लो, एक बस ये रिप्लाई है भाई इसके, ये इसका रिप्लाई है।
जो और रही ट्रैकिंग आईडी की बात, तो 48 घंटे के अंदर अंदर अगर कस्टमर को ट्रैक आईडी नहीं दूंगा तो भाई वो 2 गुना पैसे लेने का हकदार रहेगा। बात खत्म, ठीक है।
भाई साहब देख लो इसकी जुबान, ये इसलिए बोल रहा था मर्द की जुबान ये है ही नहीं, खत्म आदमी है, बिल्कुल खत्म, ये कह रहा हूं मैं। 48 घंटे ट्रैकिंग आईडी का बोला। लास्ट अभी आपको दिखा दूं एक चैटिंग है, अभी एक भाई ने 4 दिन पहले इसको ऑर्डर किया था, 4 दिन हो गए, तो 4 दिन अब सोच लो 48 घंटे और 4 दिन कितना होता है। अभी तक उसने इसके ना सामान दिया ना पैसे दिए हैं। तो अब कोई अगर ये मैं बेशरम आदमी इतना है क्या बोलूं इसको, ये खुद के ऊपर अगर केस ठोके डबल पैसे कुछ भी कुछ नहीं भाई, तू सिंगल पैसे ही वापस कर दे, मैं तो जैसे ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं। तो भाइयों यही थी आज की इसकी वीडियो, ज्यादा बातें इसके बारे में करते नहीं है, बहुत बातें कर दी, पहले भी बना चुका हूं। गलती आप लोगों की है कि आप लोग ऐसे 100-200 रुपए के लालच में फंस रहे हो, तो मत फंसो।
सही जगह से सही चीज़ लो, 100-200 रुपए में कुछ नहीं जाएगा, पूरे पैसे चले जाएंगे तब ज़्यादा दिक्कत होगी, तब ज़्यादा बुरा लगेगा। तो भाइयों बस वही कह रहा हूँ, सोल्यूशन इसका यही है कि अब बता रहा हूँ सोल्यूशन क्या है, पहले बताया नहीं था सही से। अपने थाने में, अपने आसपास के थाने में कंप्लेंट करो, आसपास कोई दिल्ली का दोस्त है उसको देखो, और किसी के मतलब आस रिलीजन में यार दोस्त में किसी के पापा चाचा मामा पुलिस में हो उसको देखो। हर जगह से जहाँ से आप कर सकते हो वो काम करो। पहले तो पुलिस वाला अपने पुलिस स्टेशन वाले से इसके आसपास, इसके पास का जो पुलिस स्टेशन है उसमें कॉल करवाओ, वहां से बंदे भेजो। एक व्हाट्सअप ग्रुप बनाया है, नंबर मैं दे देता हूं, वहां पे ग्रुप में अपना ऐड हो जाओ, जितने लोग ऐड हो जाओगे। उसके बाद वहां पे बताता हूं ग्रुप में ऐड होके सबको क्या करना है, वो मैं बाद में बता दूंगा। बाकी इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करो। और लास्ट जो ये चीज़ है कि इसके ऊपर कौन सा नाम सूट करता है सही, जो मैंने पहले भी लिए थे, तो वो कमेंट करके बताना अपने हिसाब से, एक एक नाम भाई को दे दो तो भाई को अच्छा लगेगा, क्योंकि उसको एक नाम अच्छा नहीं लगता है। और भाई अब और रिप्लाई अगर तेरे को चाहिए राजवीर भाई, कोई दिक्कत नहीं, अब तेरा नाम लेके मैं बोल रहा हूँ तो और बता देना, और फैक्ट ले आऊँगा तेरे बारे में, और थोड़ी सी तेरे तू खुद ही दे देता है यार फैक्ट तो सारे तू खुद ही बता देता है, क्योंकि तू जुबान का पक्का नहीं है। जो आदमी जुबान का ऐसे ऐसे होता रहता है ना, उसको क्या बोलते हैं तुम समझ जाओ, वो डबल होता है, वो ना इधर का ना इधर का, वो बीच वाला होता है। तो समझ जा मेरे भाई। बाकी दोस्तों मिलते हैं एक और बढ़िया वीडियो में। कोई व्यूज़ का लालच नहीं है ना, किसी भाई को सब्सक्राइब की बोलता हूं मैं, ना ज़्यादा इधर उधर की 3-5 बातें है नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो बढ़िया लगे, सपोर्ट आपस में अपना कर लो, मेरा कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। और वीडियो को बस शेयर कर देना दोस्तों में, कोई एक भाई का भी भला हो जाएगा, बस यही चाह रहा हूँ, कोई बच जाएगा, किसी को मेरी वजह से पैसे वापस मिल जाएंगे या किसी का पैसा फंसने से बच जाएगा, वही मेरी खुशी होगी। जय हिंद, जय भारत।